एक बार फिर आपका स्वागत है मेरे चैनल पर। और दोस्तों आज हमारा टॉपिक है सुनामी पर निबंध, सुनामी पर निबंध, ठीक है। तो दोस्तों सुनामी पर निबंध पूछा जा सकता है, कई बार पूछा भी जा चुका है। तो किस प्रकार आपको निबंध लिखना है सुनामी पर। तो दोस्तों प्राकृतिक आपदा में सुनामी पर निबंध की बात हम पर चर्चा कर रहे हैं आज। तो अभी तक आपने मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर दीजिए, वीडियो को लाइक करो, दोस्तों के साथ शेयर कर लें। सुनामी किस प्रकार लिखना है, इस प्रकार लिखना है, मैं अब आ रहा हूँ, बता रहा हूँ। देखिए सुनामी एक तरह की प्राकृतिक विपदा है। यह सुनामी क्या है? ये प्राकृतिक विपदा है जो धन जीवन का सर्वनाश करती है और धन और जीवन दोनों का सर्वनाश कौन करती है? सुनामी करती है। इस प्रकार के तथ्य इसके संबंधित लिखने, तो किस प्रकार लिखे हुए मैं पूरा एक बार बता देता हूँ। ये एक ऐसी आपदा है जिसमें समुद्र के तल से भयंकर कंपन होता है, तेजी से बड़ी लहरें श्रृंखला आसमान की ओर ऊंचाई की तरह जैसे पहुँच जाती हैं और विनाश का रूप धारण कर लेती हैं। भूकंप की वजह से सुनामी जैसे प्राकृतिक आपदा जन्म लेती हैं। इतिहास गवाह है कि सुनामी कितना खतरनाक है। समुद्र की सतह पर उत्पन्न होने वाली लगातार तरंगें, जिसका प्रमुख बिंदु जो पानी में बिल्कुल नीचे प्रबंध है, उसे सुनामी कहा जाता है। सुनामी के कारण पानी की लहरें का निर्माण तीव्रता में तीव्रता से होती हैं, फिर ये जमीन में निकटतम इलाकों पर पहुँच जाती है और इसका कहर बरसाती है। ग्रीक लोगों ने सुनामी का दावा सबसे पहले किया था। दरअसल सुनामी भूकंप की तरह होती है। भूकंप जो समुद्र के तल में आता है उसे सुनामी कहा जाता है। सुनामी समुद्र और महासागरों के में आती है। समुद्र की लहरें 11 मीटर और 18 मीटर तक की ऊंची होती हैं। समुद्र के तटों पर आफत मचा लेती है। साल 2004 में हिंद महासागर की सुनामी लहरों की वजह से लगभग 3 लाख लोगों की मौत हुई थी। सुनामी के कई देशों ने में भारत जैसे Bharat, Thailand, Maldives, Malaysia, Somalia, Bangladesh इत्यादि देशों में भयंकर विनाश किया था। सुनामी समुद्र में तैरने वाले नावों, बड़े बड़े जहाजें सब कुछ खत्म कर देती है, पेड़ पौधे नष्ट कर देती हैं। समुद्र तटों पर तटीय क्षेत्रों बसे गांव, बस्तियां, मकान, विशाल इमारतों को पल भर में तबाह कर देती हैं। सुनामी के नाम से लोग कांपने लगते हैं। सुनामी बड़े बड़े शहरों में भी कष्ट कर देती हैं, जान माल का बहुत नुकसान पहुंचाती है। झीलों के जल में भी सुनामी का विनाशकारी और भयंकर लहरें उत्पन्न होती हैं। ये तट के पास विनाश विशाल विशाल हो जाती है। झीलों में उठने वाली लहरें समुद्री लहरों की तरह इतने भयावह भयावह नहीं होती। झीलों में पैदा हुई लहरें इतनी दूर नहीं जाती और समुद्र में आई लहरें इस प्रमुख बिंदु में कई दिशाओं में यात्रा करती हैं। इसका विनाश तांडव देखा जाता है। आज तक की सबसे ऊंची सुनामी अलास्का की खाड़ी में हुई है, जिसके कारण एक बहुत बड़ा चट्टान खाड़ी में गिर गया था। लहरों की ऊंचाई करीबन 524 मीटर ऊंची दर्ज की गई थी। साल 2004 में भयानक सुनामी हमारे देश ने भी देखी थी। यह भयानक सुनामी बिंदु उत्पन्न इंडोनेशिया में हुआ था, जिसमें लाखों लोगों की मौत हो गई थी। इस सुनामी ने अपने मुख्य बिंदु से होते हुए कई देशों तक यात्रा और विनाश का विनाश किया था। थाईलैंड, मालदीव और बांग्लादेश भी इसके चपेट में आ चुके थे। समुद्र में जल, घर, कार, वाहन एवं दुकानें की ज़रूरी वस्तुओं सब बहा कर ले गए थे। कुछ लोग पानी में बह गए थे, उनकी मौत हो गई थी। सुनामी कब आएगा ये किसी के लिए भी बता पाना बेहद मुश्किल है। जैसा कि सुनामी आती है, मनुष्य के पूर्व पशुओं को इनके आने का आदेशा हो जाता है, इसलिए ये सुरक्षित जगहों पर चले जाते हैं। समुद्र तट के निकट क्षेत्रों में रहने वाले लोगों को जानवरों के बदलते व्यवहारों पर नज़र रखनी चाहिए। सुनामी की चेतना और उसका आभास होता है कि लोगों को अपने सुरक्षित स्थानों पर चले जाना चाहिए। जहाँ तक हो सके लोगों को ऊँची यानी कि सतहों पर आश्रय लेना चाहिए। कुछ लोग बहुत बेवकूफ़ कर बेवकूफ़ी करते हैं और खड़े होकर सुनामी का भयानक नज़ारा देखते हैं। वो ऐसे दृश्यों में फ़ोटो खींचते हैं और मोबाइल में कैद कर लेते हैं। ऐसे में कई लोग सुनामी जैसे हादसों में बलि चढ़ जाते हैं। लहरें इतनी तेज होती है कि लोगों को डुबा ले जाती हैं। इन स्थानों पर जहाँ सुनामी अपने प्रबल अनुमान किए जाते हैं, सरकार को आपातकालीन निकासी योजना बनानी चाहिए। इससे लोगों को सुरक्षित निकाला जा सकता है। वर्ष 2004 में देश के कई इलाकों में सुनामी की चेतना सिस्टम लगवाया है। ये ऐसी कोई आपदा होने के पहले लोगों को सतर्क कर देती है। देश को ज़रूरत है कि एक आधुनिक चेतावनी सिस्टम लगाने के बारे में गौर करें। सुनामी यंत्रों को लगाने से सुनामी जैसे विपदाओं के विषय में लोग को चेतना की जा सके। सुनामी चेतना अगर सरकार द्वारा दी जाती है तो उसे मानना भी ज़रूरी है। समुद्री तट पर रहे लोगों को भूकंप संबंधी सूचना रहनी चाहिए। समुद्री तट की सारी जानकारी टेलीविज़न, रेडियो द्वारा पहुंचाई जाती है। ये ज़रूरी भी है कि भूकंप कितना तीव्र गति से आया है और कितनी दिशा में जा रहा है। ये सारी सूचना जनमानस के द्वारा ज़रूरी है। सुनामी के समय सुरक्षा किट जैसे पास रखने चाहिए, बहुत ज़रूरी है। ये सारी आवश्यक वस्तु लोगों की ज़रूरतों के वक्त काम आ सके। ज़रूरी साधनों, टॉर्च, दवाई, मोमबत्ती, खाद्य सामग्री, पैसे इत्यादि सामान लोगों को रखना चाहिए। अगर सुनामी जैसी परिस्थितियों को कोई भी घायल हुआ हो तो तुरंत बचाव दल के लोगों द्वारा संपर्क करना चाहिए। लोगों को ऐसी गंभीर आपदाओं के समय एंबुलेंस और डॉक्टर का नंबर अपने पास रखना चाहिए। इसका निष्कर्ष या उपसंहार यह निकलता है कि सुनामी एक खतरनाक आपदा है। ये पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण के प्लेटों के समंदर के नीचे की ओर खींचता है। इस वजह से भयानक लहरें जन्म लेती हैं। मनुष्यों को अपने पर्यावरण का संरक्षण और संतुलन बनाए रखने के रखना चाहिए ताकि इस विनाशकारी परिस्थितियों को उबर सके या उसे दोस्तों सामना कर सके। तो आज के वीडियो में से इतना ही। सुनामी के संबंधित आज का जो निबंध है वह यहीं पूरा होता है। चैनल सब्सक्राइब करें, लाइक करें, वीडियो के लिंक को दोस्तों के शेयर करें ताकि सुनामी के संबंधित आने वाला जो भी निबंध है उसे आप सही ढंग से कर सकें।